हेलो दोस्तों दोस्तों आज का जो आईपीएल मैच है वो है दोस्तों मुंबई इंडियंस वर्सेस गुजरात के बीच। जी हाँ दोस्तों, आज जो भी जीतेगा वो फाइनल में चल जाएगा। दोस्तों मैं आज आपको इसके बारे में सारा का सारा डिटेल्स के साथ में बताऊंगा। दोस्तों पिच रिपोर्ट क्या होने वाली है, कहाँ पे मैच चलेगा, यहाँ पे कितना स्कोर बनता है और किसने किसने इस पिच पर अच्छा प्रदर्शन किया है, मैं शुरू से लेकर अंत तक आपको सारा कुछ डिटेल्स के साथ में बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक देखिए। और अगर दोस्तों आप किसी भी फैंटेसी एप्लीकेशन में टीम बनाते हो जैसे कि dream11, माई इलेवन सर्कल, तो दोस्तों मैं आज आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों का टीम मैं अभी आपको बना के इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। चल दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि आज का पिच रिपोर्ट क्या होने वाला है। तो ये जो मैच है वो दोस्तों नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में ये खेला जाएगा और ये पिच जो है पूरी की पूरी बैटिंग पिच है और पेसर्स को यहाँ पे सबसे ज़्यादा मदद मिलती है। आप लोग इसको ध्यान रखिएगा कि पेसर्स को ज़्यादा मदद मिलती है यहाँ पे और वेदर जो है वो साफ़ रहेगा। एवरेज अगर हम रन की बात करें तो एक सौ इकहत्तर रन यहाँ पे लगभग यहाँ से बनते हैं। और अगर विकेट्स की बात करें तो यहाँ पे टोटल पैंसठ विकेट गिरे हैं, जिसमें से अड़तालीस विकेट्स पेसर्स ने और सत्रह विकेट स्पिनर्स ने लिए हैं। मतलब कि अड़तालीस विकेट्स पेसर्स ने लिए, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे पेसर्स को यहाँ पे मदद मिलता है। तो अब हम लोग देखते हैं कि किसने किसने यहाँ पे अच्छा प्रदर्शन किया है। तो यहाँ पे देख सकते हो शुभमन गिल जो है पाँच मैचों में साठ पॉइंट चार के औसत से यहाँ पर रन बनाए हैं। साई सुदर्शन जो है चार मैचों में पैंतीस पॉइंट पाँच के एवरेज से यहाँ पर रन बनाए हैं। हार्दिक पांड्या जो है पाँच मैचों में छब्बीस पॉइंट छः के औसत से यहाँ पर रन बनाए हैं। वहीं अगर हम बॉलिंग की बात करें तो दोस्तों मोहम्मद शमी जो है पाँच मैचों में दो पॉइंट चार के औसत से यहाँ पर विकेट चटकाए हैं। मोहित शर्मा जो है पाँच मैचों में दो पॉइंट चार के औसत से यहाँ पर विकेट चटकाए हैं। और रवि श्रीन जो है ये दो मैचों में दो विकेट यहाँ पे के एवरेज से विकेट चटकाए हैं। तो दोस्तों इससे हम लोग को थोड़ा बहुत आइडिया मिल गया होगा कि किसने किसने यहाँ पे अच्छा प्रदर्शन किया है। तो दोस्तों अब हम लोग सीधे चलते हैं अपने dream11 पर और सबसे पहले हम लोग स्मॉल लीग के लिए टीम बनाएंगे, उसके बाद जो है हम लोग ग्रैंड लीग के लिए बनाएंगे। तो सबसे पहले स्मॉल लीग के लिए बनाएंगे। यहाँ पे आपको ईशान किशन, रिद्धिमान साहा को यहाँ से आपको ले लेना है। इसके बाद जो है सूर्य कुमार यादव, शुभमन गिल, रोहित शर्मा, डेविड मिलर को ले लीजिएगा आप। इसके बाद जो है आप विजय शंकर को अभी ले भी सकते हो, नहीं भी ले सकते हो। आप नेहल वडेरा को आप ले सकते हो, ठीक है। अभी हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पे। अब दोस्तों हार्दिक पांड्या, कैमरॉन ग्रीन, शनाका को आप ले भी सकते हो, नहीं भी ले सकते हो। अभी हम लोग इनको छोड़ देते हैं और नेक्स्ट पे चलते हैं। दोस्तों पेसर्स को यहाँ पे सबसे ज़्यादा मदद मिलता है तो मोहम्मद शमी को ले लीजिएगा। मोहम्मद, मोहित शर्मा का यहाँ पे अच्छा, यहाँ पे बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है तो इनको भी ले लीजिएगा आप। बाकी दोस्तों आप बहरन ड्रॉप को आप ले लीजिएगा यहाँ से। अब चलते हैं नेक्स्ट पे।
अब बात रहा दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन का। दोस्तों स्मॉल लीग के लिए आपको ज़्यादा कुछ रिस्क लेना ही नहीं है। आपको जो है सीधे सीधे कैप्टन रोहित शर्मा या फिर यहाँ से आप सूर्य कुमार यादव को कर दो और वाइस कैप्टन जो है वो शुभमन गिल को कर दो, ठीक है। आपको ज़्यादा रिस्क लेना नहीं है। सेव टीम पे क्लिक कर दीजिए। ये रहा मेरा आज का स्मॉल लीग का टीम। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो रिद्धिमान साहा, ईशान किशन, रोहित शर्मा, नर ये sorry David Miller, Surya Kumar Yadav, Shubman Gill, Hardik Pandya, Cameron Green, Mohammed Shami, Behrendorff और मोहित शर्मा। ये रहा मेरा आज का स्मॉल लीग का टीम। अब दोस्तों चलिए हम लोग जो है ग्रैंड लीग के लिए टीम बनाएंगे। तो ग्रैंड लीग के लिए सबसे पहले वही करना है, ईशान किशन को लेना है, यहाँ से आपको रिद्धिमान साहा को लेना है यहाँ से। इसके बाद नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग, सूर्य कुमार यादव, शुभमन गिल यहाँ से लेना है, यहाँ से रोहित शर्मा को लेना है, डेविड मिलर को यहाँ से आपको लेना है। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पे, हार्दिक पांड्या, कैमरॉन ग्रीन और सनाका को आप ले भी सकते हो नहीं भी ले सकते हो, अभी हम लोग इनको छोड़ देते हैं। मोहम्मद शमी को लेना है आपको यहाँ से, मोहित शर्मा का बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है, इनको लेना है और बहरन ड्रॉप को लेना है। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब बात रहा दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन का। जो दोस्तों यहाँ पे जो है ग्रैंड लीग के लिए सबसे ज़्यादा जो है महत्वपूर्ण जो है इंपॉर्टेंट जो है वो है कैप्टन वाइस कैप्टन। तो दोस्तों आपको थोड़ा बहुत रिस्क लेना पड़ेगा तभी आप यहाँ से इनकम कर सकते हो। तो देखिए अभी रोहित शर्मा का परफॉर्मेंस जो है उतना अच्छा रहा नहीं है और पहले ही बैटिंग करने आते हैं, बहुत ही कम लोग जो है उन पे भरोसा दिखा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग अगर चाहो तो इन पे भरोसा दिखा सकते हो, आप इनको कैप्टन बना सकते हो, ठीक है। अगर ये आज चल जाएंगे तो दोस्तों अच्छा खासा पॉइंट ये आपको दे सकते हैं। तो आपको अगर चाहते हो तो थोड़ा बहुत आप भरोसा कर सकते हो। बाकी अगर आप चाहते हो कि पूरा भरोसा नहीं करना तो दोस्तों आप यहाँ से हार्दिक पांड्या को कैप्टन कर सकते हो और यहाँ से आप रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन कर सकते हो। ये रहा मेरा परफेक्ट टीम। सेव टीम पे क्लिक करते हैं और आप लोग देख सकते हो Wriddhiman Saha, Ishan Kishan, Rohit Sharma, David Miller, Surya Kumar Yadav, Shubman Gill, Hardik Pandya, Cameron Green, Mohammed Shami, Behrendorff, Mohit Sharma. ये रहा मेरा आज का ग्रैंड लीग का टीम। तो इसे आप जो है सेव कर लें स्क्रीनशॉट करके। दोस्तों यही टीम आज होने वाली है। बाकी दोस्तों अगर टॉस के बाद थोड़ा सा भी इधर उधर होता है तो दोस्तों मैं जो है अपने टेलीग्राम चैनल पे इसे अपडेट कर दूंगा, तो जाके आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। और कैसा लगा मेरा वीडियो, अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कर दें। Thank you दोस्तों।